Hello guys, welcome to my channel home classes. और आज की इस वीडियो के अंदर हम करेंगे Class ninth की Exercise 1.1 का QUESTION NO. 4, जिसके अंदर हमें गिवन है स्टेट, यानी कि बताइए वेदर कि क्या the following statements are true and false. बताइए कि क्या जो हमें फॉलोइंग स्टेटमेंट्स गिवन है क्या वो सही है या गलत है, फॉल्स है या ट्रू है। Give reasons for your answer. अगर आपका आंसर जो भी है उसके लिए हमें आपको रीजन देना है। तो चलिए हम सबसे पहले हम अपना फर्स्ट पॉइंट उठाते हैं, यानी कि every natural number is a whole number. तो फर्स्ट जो हमारी स्टेटमेंट है उसके अंदर ये कह रहा है कि जितने भी रैशनल नंबर, जो जितने भी नेचुरल नंबर होते हैं वो सभी हमारे क्या होते हैं, होल नंबर्स होते हैं। तो मैं ये कहूंगा कि यस, ये हमारा ट्रू है। क्यों? क्योंकि जो हमारे होल नंबर्स होते हैं वो जो होल नंबर्स होते हैं वो हमारे जो बने होते हैं जीरो प्लस नेचुरल नंबर से मिलकर बनते हैं। तो जीरो और नेचुरल नंबर से मिलकर जब हमारा एक होल नंबर, होल नंबर्स हमारे प्रिपेयर होते हैं तो हम कह सकते हैं कि जितने भी हमारे नेचुरल नंबर होते हैं वो सारे के सारे हमारे क्या होते हैं, होल नंबर्स होते हैं। तो हम यहाँ पर लिखेंगे यस। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पर every integer is a whole number. जितने भी इंटीजर्स होते हैं वो सभी के सभी हमारे क्या होते हैं, होल नंबर्स होते हैं। और अगर मैं कहूं तो कि यानी कि जो हमारे इंटीजर्स होते हैं वो हमारे होल नंबर्स, जितने भी इंटीजर्स होते हैं वो सारे के सारे हमारे होल नंबर्स नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि जो इंटीजर्स होते हैं वो नंबर लाइंस के ऊपर होते हैं। नंबर लाइन के ऊपर आपके पॉजिटिव नंबर्स भी होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं और प्लस जीरो भी होता है। लेकिन जो होल नंबर्स होते हैं उसके अंदर सिर्फ हमारा जीरो और पॉजिटिव नंबर्स होते हैं, नेगेटिव नंबर्स नहीं होते हैं। इसलिए हम जो ये स्टेटमेंट है उसे हम फॉल्स लिखेंगे, यानी कि F A L S E false. क्यों? क्योंकि जितने भी इंटीजर्स होते हैं वो हमारे होल नंबर नहीं होते हैं, लेकिन जितने भी होल नंबर्स होते हैं वो हमारे इंटीजर्स हो सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा every rational number is a whole number. ये जो हमारा थर्ड स्टेटमेंट है उसके अंदर ये कह रहा है कि जितने भी रैशनल नंबर्स हैं वो हमारे, वो सभी के सभी हमारे क्या हैं, होल नंबर्स हैं। तो अगर हम इस स्टेटमेंट की बात करें तो जितने भी रैशनल नंबर हैं वो हमारे होल नंबर्स नहीं हो सकते हैं। क्यों नहीं हो सकते हैं? क्योंकि जो हमारे होल नंबर्स होते हैं वो एक कंप्लीट नंबर्स होते हैं, जैसे zero, one, two, three, four, five, अपने आप में वो एक कंप्लीट नंबर होता है। लेकिन जो रैशनल नंबर होता है वो अपने आप में एक कंप्लीट नंबर नहीं होता, बल्कि वो किसी नंबर का एक पार्ट होता है। इसलिए जितने भी हमारे रैशनल नंबर हैं वो हमारे होल नंबर्स नहीं होते। तो हम यहाँ पर लिखेंगे false, F A L S E false. Every rational number is not a whole number. तो ये थे हमारे थ्री स्टेटमेंट्स जिसके अंदर हमें अपना आंसर देना था ट्रू एंड फॉल्स की हेल्प से, यानी कि और उसके अंदर हमें रीजन भी देना था। I hope ये आंसर इसका और इसके रीजंस आपको समझ में आए होंगे। Thank you so much.